Hello everyone, welcome to the channel Current Affairs Updated. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Indus Valley Civilization से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, यानी कि जो भी आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक क्वेश्चन बनते हैं इस टॉपिक से, उन सभी को हम डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये लेक्चर होगा आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको एंड तक ज़रूर देखना है। और जितने भी आपके इंपॉर्टेंट पॉसिबल क्वेश्चन बनते हैं Indus Valley Civilization से, उन सभी को हम डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। तो शुरू कर लेते हैं वीडियो को, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो हमारी लास्ट एट मंथ की करंट अफेयर है, जनवरी से लेकर अगस्त 2024 के बीच की, वो ऑलरेडी रिलीज़ हो चुकी है। जल्दी इसका नेक्स्ट पार्ट यानी कि नाइन मंथ की करंट अफेयर वो जल्दी ही आपके सामने अपडेटेड फॉर्म में मिलेगी, जिसमें आपको टॉपिक वाइज सभी current affairs like books and author, important days in theme, awards, appointment, national news, international news, summit, index and ranking, sports news, science and technology, defence news, ये सभी के सभी टॉपिक यहाँ पर आपके लिए कवर होंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, जो नीचे व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है double eight one five three zero six two zero eight, इस पर आपको मैसेज करना है। आपको पूरी information related to these PDF वो वहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी। हालांकि at the end of the lecture मैं आपको बताने भी वाली हूँ कि आपको इसको कैसे अवेलेबल ये होगी। इसके अलावा जो भी मैं यहाँ पे आपकी क्लास लेती हूँ स्टैटिक जीके की, या फिर जो भी सर क्लास लेते हैं डेली करंट अफेयर की, या फिर वीकली, मंथली, या कोई भी अगर आपकी वीडियो आती है टॉपिक वाइज, तो उन सभी की पीडीएफ आपको कैसे अवेलेबल होगी ये मैं आपको बताऊंगी at the end of the lecture. तो अब शुरू कर लेते हैं वीडियो को और डिस्कस करते हैं हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, the site of Harappa is located on the bank of which river. तो देखिए हड़प्पा साइट की बात करें, आपसे पूछा गया है कि वो कौन से रिवर के बैंक पर सिचुएटेड है। तो हड़प्पा की बात करें कहाँ पर ये मिलेगी, ध्यान रखिएगा ये है आपकी रावी रिवर पर, that is option number B. बच्चे कंफ्यूज करेंगे कि हड़प्पा जो है उसको Indus Valley Civilization भी कहते हैं, तो इसको कहेंगे कि इंदस रिवर के पास में है, बट आपको ध्यान रखना है कि जो हड़प्पा है वो कहाँ पर सिचुएटेड है, वो है आपकी रावी रिवर पर। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपने इसमें ध्यान रखना है। तो देखिए Indus Valley Civilization की बात करें, वो डिस्कवर्ड हुई थी पहली बार 1921 में। जो इसकी मॉडर्न साइट है हड़प्पा की, वो कहाँ पर सिचुएटेड है, तो वो आपको पाकिस्तान की वेस्ट पंजाब प्रोविंस में देखने के लिए मिल जाएगी। और इस सिटी की बात करें तो ये कहाँ पर सिचुएटेड है, तो ये है आपकी रावी रिवर के पास पर, यानी कि जो इंडस की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है वहाँ पर ये सिचुएटेड है। कौन सी रिवर के पास में, रावी रिवर के पास में। तो देखिए मोस्ट स्पेसिफिक अगर हम बात करें तो कौन सी रिवर यहाँ पर होगी, तो वो हो जाएगी रावी रिवर। तो दैट इज ऑप्शन नंबर जो बी है वो यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा हड़प्पा जो साइट है वो कहाँ पर है, तो वो है आपकी वेस्ट पंजाब प्रोविंस जो है पाकिस्तान में, वहाँ पर। और कौन सी रिवर के पास में है, तो इंदस रिवर की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, कौन सी, रावी रिवर, उसी पर ये सिचुएटेड है। तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है।
फिर आपका अगला क्वेश्चन है, which of the following is also known as Harappa civilization, कि इनमें से और किसको हम हड़प्पा सिविलाइजेशन के नाम से जानते हैं। तो चार ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हैं, ध्यान रखिएगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि Indus Valley Civilization. देखिए Indus Valley Civilization की बात करें तो इसको आईवीसी हम क्यों कहते थे, क्योंकि मोस्ट ऑफ द साइट जो है Indus Valley Civilization की वो आपको इंडस रिवर के पास में देखने के लिए मिल जाएगी, तो इसका नाम रख दिया यहाँ पर Indus Valley Civilization. लेकिन बाद में हमको पता चला कि काफ़ी सारी साइट्स तो ऐसी भी हैं जो कि इंडस के अलावा और कई सारी रिवर्स के पास में हैं। तो फिर हमने डिसाइड किया कि हम कुछ और नाम यहाँ पर रखते हैं। तो उसके बाद में 1921 में क्या हुआ, पहली बार जो यहाँ पर साइट खोजी गई थी वो खोजी गई थी हड़प्पा। तो हड़प्पा के नाम पर ही इसका नाम हड़प्पा सिविलाइजेशन पड़ा और इसीलिए आईवीसी को हम किस नाम से जानते हैं, हड़प्पा सिविलाइजेशन के नाम से भी जानते हैं। तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। तो देखिए हड़प्पा की बात करें इज़ एन आर्कियोलॉजिकल साइट जो कि रिलेटेड है कहाँ से, Indus Valley Civilization से, और पहली साइट यही थी जो कि यहाँ पर डिस्कवर्ड हुई थी। तो उसी के बाद में इस पूरी सिविलाइजेशन का नाम यहाँ पर क्या रखा गया था, हड़प्पा सिविलाइजेशन रखा गया था। तो ये भी आपने इसमें ध्यान रखना है। फिर आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर होगा कि which one of the following animal was not represented seals and terracotta art of the Harappan culture. तो देखिए हड़प्पन कल्चर जो था उसमें आपको सील्स जो होती हैं, मतलब कॉइन्स वगैरह जो होते हैं, काफ़ी आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो उसमें आपसे पूछा गया कि इनमें से कौन सा ऐसा एनिमल है जो कि उस सील पर या फिर जो टेराकोटा आर्ट होती है उस पर डिपिक्टेड नहीं था। तो ये आपसे पूछा गया है। चार ऑप्शन है, काउ, एलिफेंट, राइनोसोर या फिर टाइगर। तो ध्यान रखिएगा जो वहाँ पे एनिमल डिपिक्टेड नहीं है वो कौन सा है, तो वो हो जाएगा cow, that is option number A. तो गाय के कोई भी एविडेंस यानी कि कोई भी सील पर वहाँ पे एविडेंस नहीं मिलते हैं, कोई भी टेराकोटा आर्ट नहीं मिलती है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर जो ए है वो यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। तो देखिए जो figure of elephant, rhinoceros, tiger, deer, sheep etcetera ये सभी तो आपको मिल जाएंगी सील्स और टेराकोटा आर्ट पर जो कि हड़प्पन कल्चर की है। बट अगर हम बात करें काउ की, कैमल की, ये भी पूछा गया कि हॉर्स के बारे में वो लोगों को पता था या नहीं, तो हॉर्स के बारे में बात करें या फिर लॉयंस के बारे में बात करें, वो सभी डिपिक्टेड नहीं थे सील्स पर, तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। इसके अलावा जो मोस्ट कॉमनली रिप्रेजेंटेड सील थी, जो एनिमल था वो कौन सा था, तो वो था वहाँ पे यूनिकॉर्न, यानी कि जो बुल है वो वहाँ पे मोस्ट रिप्रेजेंटेड एनिमल था। इनफैक्ट वो लोग हॉर्स के बारे में भी नहीं जानते थे, क्योंकि मैं अभी यहाँ पे आपको बोला ना कि काऊ हुआ, कैमल हुआ, हॉर्स हुआ, लॉयन हुआ, वो वहाँ पे डिपिक्टेड ही नहीं थे सील्स पे। इसके अलावा जो अगर हॉर्स की बात करें तो उसके बारे में भी वो लोग नहीं जानते थे, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना है कि elephant, rhinoceros, tiger, deer, sheep ये सभी वहाँ पे रिप्रेजेंटेड थे सील्स पे, but cow, camel, horse, lion ये सभी वहाँ पे रिप्रेजेंटेड नहीं थे। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए आपको याद रखना है, काऊ।
फिर आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर होगा, which of the following Indus Valley Civilization site is not located in India. तो ऐसे भी पूछ सकते हैं कि इनमें से कौन सी ऐसी साइट है जो एट प्रेजेंट आपके इंडिया में लोकेटेड नहीं है, ध्यान रखिएगा। तो चार ऑप्शन है आलमगीरपुर, अमरी, धोलावीरा या फिर लोथल। तो देखिए जितनी भी बार साइट्स आती हैं तो हम उनको रिविज़न करते चलेंगे, उनकी जो भी लोकेशन है वो मैं आपको बताती चलूँगी ताकि आपको जो चीज़ें हैं वो मल्टीपल टाइम रिवाइज हो और आपको वो चीज़ें याद भी रहें। तो देखिए आलमगीरपुर की अगर हम बात करें तो वो आपको ध्यान होगा ये कहाँ पर है। तो आलमगीरपुर की बात करें तो आलमगीरपुर आपका होगा उत्तर प्रदेश में। वहीं बात करें धोलावीरा की तो ये है आपका गुजरात में, और लोथल भी आपका कहाँ पर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका गुजरात में। लोथल तो हम सभी जानते हैं कि जो एक डॉकयार्ड है उसके लिए काफ़ी फेमस था, एंशिएंट डॉकयार्ड लोथल की अगर हम बात करें गुजरात में। धोलावीरा भी गुजरात में होगा, और आलमगीरपुर की बात करें तो ये आपका मिलेगा कहाँ पर, उत्तर प्रदेश में। तो वहीं बात करें अमरी की तो ये हो जाएगा कहाँ पर, ये इंडिया में नहीं है। अब इंडिया में नहीं है तो ये कहाँ पर होगा, ध्यान रखिएगा ये आपका पाकिस्तान के सिंध प्रोविंस में, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा अमरी जो साइट है वो कहाँ पर मिलेगी, तो वो मिलेगी आपको सिंध प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान में। अब थोड़ा अगर मैप में देखना चाहें तो देखो आलमगीरपुर ये मिलेगा आपको कहाँ पर, यूपी में। धोलावीरा की बात करें तो देखिए ये रहा यहाँ पर गुजरात में। लोथल की बात करें तो अगेन ये भी आपको मिलेगा गुजरात में। वही बात करें अमरी की तो देखिए ये रहा अमरी जो कि कहाँ पर है, ये हो जाएगा आपका सिंध प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान में, ठीक है। तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर जो है बी इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। तो देखिए अमरी की लोकेशन की बात करें तो सिंध पाकिस्तान में ये है, और अमरी की बात करें is an early Harappan settlement है and has given its name to the Amri culture characterised by the distinct style of pottery. तो जो पोट्री का वहाँ पे स्टाइल था तो उसी के बाद इसका जो नाम पड़ा वहाँ पे अमरी पड़ा। और आपको बस ध्यान रखना है कि ये कहाँ पर है, ध्यान रखिएगा ये है आपका कहाँ पर, सिंध प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान में। फिर आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर होगा कि Mohenjodaro is situated in which state. देखिए सबसे पहले हमने डिस्कस किया था आपके साथ में हड़प्पा। दो ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर सिटी बनती है, एक है आपकी हड़प्पा और दूसरी है मोहनजोदारो, और दोनों ही जो है कैपिटल सिटी होंगी कहाँ की, आईवीसी यानी कि Indus Valley Civilization की। तो देखिए हड़प्पा हमने डिस्कस किया था कि वो रावी रिवर के पास में था। वहीं बात करें मोहनजोदारो की तो ये आपको कहाँ पे सिचुएटेड है, सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है ये मिलेगा आपको सिंध प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान में, that is option number C, आपने इसमें ध्यान रखना है। वहीं अगर हम बात करें कि ये कौन सी रिवर के पास में है तो ये मिलेगा आपको कहाँ पर, ये मिलेगा आपको इंद, इंदस रिवर के पास में, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी आपने इसमें ध्यान रखना है कि ये कहाँ पर है, सिंध प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान में हो जाएगा। और अगर हम बात करें कि ये कहाँ पे है तो ये आपको मिलेगा right right west bank of the lower Indus river के पास में, लरखाना डिस्ट्रिक्ट के पास में आपको मिलेगा। काफ़ी स्पेसिफिक भी पूछ लेते हैं कई बारी।
तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है और इसमें आपको ध्यान रखना है कि largest settlement of Indus valley civilization है। देखिए अगर हम बात करें आईवीसी की सबसे बड़ी साइट अगर इंडिया में बात करें तो वो तो होगी अलग, बट पूरे आईवीसी की अगर हम सेटल साइट की बात करें तो वो हो जाएगी अलग। अब देखिए पूरे आईवीसी पाकिस्तान की बात करें, इंडिया की बात करें तो सबसे बड़ी साइट कौन सी होगी, तो वो है आपकी मोहनजोदारो। बट अगर हम इंडिया में बात करें तो इंडिया में आपकी होगी राखी गढ़ी, जो कि कहाँ पर है, जो होगी आपकी हरियाणा में। तो ये भी आपने इसमें ध्यान रखना है, ठीक है। तो ध्यान रहेगा मोहनजोदारो कहाँ पर है, तो ये हो जाएगा आपका कहाँ पर, सिंध प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान में। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, the Harappan city represented by the archaeological site of Lothal was situated on which river. तो लोथल की बात करें जो कि काफ़ी फेमस एक सिटी है, लोथल की बात करें डॉकयार्ड हम इसको जानते हैं, तो कौन सी रिवर के पास में, ध्यान रखिएगा ये है भोगवा रिवर के पास में, that is option number C, जो कि एक राइट ट्रिब्यूटरी है किसकी, साबरमती रिवर की। साबरमती रिवर कहाँ पे है मोस्टली, ये आपको गुजरात में मिलेगी, ठीक है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि लोथल भी कहाँ पर हो जाएगा, तो ये भी आपको मिल जाएगा कहाँ पर, गुजरात में, ठीक है। अभी हमने डिस्कस किया था, तो इसका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। तो देखिए बात करें किसकी, लोथल की, तो आपको कहाँ पर मिलेगा, ये मिलेगा आपको गुजरात में, कौन सी रिवर के पास में, तो ये हो जाएगी यहाँ पर भोगवा रिवर, ठीक है। तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। तो देखिए Lothal is a port city of Gujarat located on the bank of the Bhogava river, जो कि एक राइट ट्रिब्यूटरी है किसकी, साबरमती रिवर की। तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। और ये कहाँ पर मिलेगा आपको, जो एट प्रेजेंट अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट है वहीं पर आपको ये देखने के लिए मिल जाएगा। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, which of the following was a port city of the Indus Valley Civilization. Pretty easy question, क्योंकि कई बार मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। देखिए वैसे तो काफ़ी सारी पोर्ट सिटी थी, लेकिन जो फेमस और एंशियंट वाली थी ना पोर्ट सिटी, वो कौन सी हो जाएगी, तो वो हो जाएगी Lothal, that is option number C. तो लोथल अगेन कहाँ पर है, ये आपके गुजरात में है। रिवर की बात करें तो भोगवा रिवर के पास में, जो कि राइट ट्रिब्यूटरी है किसकी, साबरमती रिवर की। तो बार बार आप रिवाइज करेंगे तो आपको याद रहेगा। लोथल एक पोर्ट सिटी है, गुजरात में है, भोगवा रिवर के पास में, जो कि साबरमती रिवर की राइट ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, the site of Harappa is in India is, कि इनमें से कौन सी ऐसी साइट है जो आपको कहाँ पर मिलेगी, लार्जेस्ट साइट जो है इंडिया में। तो लार्जेस्ट साइट की बात करें तो अभी मैंने डिस्कस किया कौन सी है, वो हो जाएगी राखी गढ़ी, जो कि कहाँ पर है, ये होगी आपकी हरियाणा में। तो हरियाणा में सिचुएटेड है राखी गढ़ी, वहीं पर आपको मिलेगा largest site of the Harappa in India, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपने इसमें ध्यान रखना है। और इसको साइट को किसने एग्जैक्ट वेटेड किया था, तो वो अमरिंदर नाथ थी, उन्होंने इसको डिस्कवर्ड यहाँ पर किया था। और ये लार्जेस्ट हड़प्पन साइट है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, ठीक है। तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है।
फिर a horn deity engraved on a terracotta cake has been recovered from which site, कि एक टेराकोटा केक है जिसमें आपको एक होन डाइटी मिलेगा, तो वो कौन से साइट से आपको मिला था ये आपसे पूछा गया, ध्यान रखिएगा। ये मिले थे कहाँ से, तो ये मिला था आपको कालीबंगा से, that is option number C आपने ध्यान रखना है। तो कालीबंगा ये आर्कियोलॉजी, आर्कियोलॉजिस्ट जो थे वहीं पे इनको मिला था एक मड ब्रिक प्लेटफॉर्म, जहाँ पर इन्हों इन्हें बेसिकली ये चीज़ मिली थी कि एक होन डाइटी उसके ऊपर था, जैसे कि यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया है। ठीक है, तो कहाँ से मिला है ये, तो ये मिला है कालीबंगा से, that is option number C. अब आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि कालीबंगा ये कहाँ पे सिचुएटेड है, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताओगे। फिर Indus valley civilization existed in which age, तो आईवीसी की बात करें तो कौन सी एज में ये सिचुएटेड थी या फिर कौन सी एज में ये एग्जिस्ट करती थी, ये आपसे पूछा गया है। तो तीन ऑप्शन, चार ऑप्शन है यहाँ पर कि प्री हिस्टोरिक है, प्रोटो हिस्टोरिक है, हिस्टोरिक है या फिर पोस्ट हिस्टोरिक है। तो इसका सही आंसर होगा proto historic, that is option number B. देखिए तीन चीज़ें होती हैं हिस्ट्री में, एक होती है आपकी प्री हिस्ट्री, एक होती है प्रोटो हिस्ट्री और एक होती है आपकी हिस्टोरिक। तो प्री हिस्ट्री में तो क्या होता है कि आपके पास ना तो कोई एविडेंस होता है, ना आपको सबूत मिलता है आपको कि आप उस चीज़ को पढ़ पाए, समझ पाए, देख पाए, कुछ नहीं होता है कम्प्लीटली, इसमें कोई आपको इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं होती है। प्रोटो हिस्टोरिक की अगर हम बात करें तो यहाँ पे चीज़ें तो आपको मिलती हैं कि आप उन्हें समझ सके, एविडेंस भी मिलते हैं, बट उन स्क्रिप्ट जिसको आप अगर हम बहुत स्पेसिफिक की बात करें, बट उस चीज़ को आप पढ़ ही नहीं पाते, उसको डिसाइफर ही नहीं कर पाते कि हाँ वो कहना क्या चाह रहा है। जैसे कि आईवीसी की जो स्क्रिप्ट है वो मिली तो है, लेकिन वो उसमें लिखा क्या है, वो लोग कहना क्या चाहते थे उसमें आज तक कोई इसको समझ नहीं पाया। मतलब कि स्क्रिप्ट तो मिली बट उसको डिसाइफर नहीं कर पाए। तो वो एज कौन सी होगी, वो होगी आपके प्रोटो हिस्टोरिक, जिसमें चीज़ें तो हैं बट समझ में नहीं आई हैं। और प्री हिस्टोरिक इसमें चीज़ें ही नहीं हैं। और हिस्टोरिक की बात करें तो इसमें वो ईरा आएगा जहाँ पर आपको चीज़ें भी मिली हैं, आपको समझ भी आई है और आप उनको पढ़ लिख के समझ के उनको डिसाइफर भी कर पाए हैं। जैसे कि आपके वेद हो गए, पुराण हो गए, वो सब चीज़ें। ठीक है, तो आईवीसी कौन सी एज में आती है, तो वो आती है आपकी proto historic, that is option number जो बी है वो आपको उसमें ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पे ये चीज़ें बनी हुई है, किसी को समझ में नहीं आया कि वो लोग कहना क्या चाहते हैं, इन पे लिखा क्या हुआ है। ठीक है, तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। तो कौन सी एज हो जाएगी, तो वो हो जाएगी आपकी प्रोटो हिस्टोरिक एज। तो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, आप ये देख लीजिएगा एक बारी, बाकी तीनों में एज आपको बता चुकी हूँ। फिर आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर होगा, from which of the following Indus site evidence of the harbour या गोदी वादा हैज़ बीन रिसीव्ड। तो ये कौन सी साइट से आपको देखने के लिए मिले थे, ध्यान रखिएगा। ये मिले थे बेसिकली कहाँ से, लोथल से, दैट इज ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपने इसमें ध्यान रखना है। इस साइट पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर मिली थी। लोथल अभी हमने डिस्कस किया था कहाँ पे था, ये आपका गुजरात में था, ठीक है, भोगवा रिवर के पास में। और इस साइड से जो हमें चीज़ें यहाँ पे डिस्कवर्ड हुई थी वो थी लाइक आपकी vertical wall, inlet, outlet channel, ये सभी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिले थे। तो ये बेसिकली आप इसमें ध्यान रखिएगा।
फिर आपका अगला क्वेश्चन है the source of knowledge about the Harappan culture is, कि कौन से सोर्स है जिससे आपको हड़प्पन कल्चर के बारे में पता चलता है। तो देखिए पहले जो सोर्सेज हुआ करते थे वो काफ़ी लाइक ऐसे आ, मतलब चीज़ों पे कुछ लिखा हुआ हो या फिर कोई रॉक एडिक्ट हो, वहाँ से आपको चीज़ों के बारे में बहुत पता चलता था। तो वैसे जो हड़प्पन कल्चर था उसके बारे में पता चला कहाँ से, जैसे कि कुछ रॉक एडिक्ट्स कहीं पे कुछ लिखा हुआ हो या फिर किसी ने कुछ लाइक टेराकोटा सील्स वहाँ पर मिली है तो उससे आपको पता चला, आर्कियोलॉजिकल एग्जावेशन हुआ वहाँ से पता चला। तो ये सभी यहाँ पर आपके थे। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपने इसमें ध्यान रखना है, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि the first thing found in the Harappan was a special stone seal that had a picture of a unicorn and some words on it, and most of the seals with different animals and writings have been found in the area, and even though no one can read the writing yet, the things dug up from the first archaeological findings have given lots of information about this site. तो from all these fact you can say that कि हाँ काफ़ी सारी चीज़ें थी जहाँ से आप इन चीज़ों को पता लगा सकते हैं कि हाँ चीज़ें एग्जिस्ट करती थी। तो वो आपके आपके हो सकते हैं कि लाइक कोई रॉक एडिक्ट हुआ या फिर कोई आपका आर्कियोलॉजिकल एग्जावेशन हुआ, या फिर आप कह सकते हो कि वहाँ पे जो सील्स अवेलेबल थी उनसे आपको ये सब चीज़ों के बारे में पता चला, ठीक है। तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर आपका अगला क्वेश्चन होगा which among the following Harappan site terracotta of a plough was found. तो प्लव की अगर हम बात करें तो ये आपको कहाँ से मिला था, ध्यान रखिएगा ये मिला था Banawali, that is option number B. और ये बनावली या फिर बनवाली की बात करें कहाँ पर है, तो ये आपको मिलेगा अभी एट प्रेजेंट पे हरियाणा में। हरियाणा में एक और साइट थी तो वो थी कौन सी, तो वो थी यहाँ पर कौन सी बेसिकली राखीगढ़ी, जो कि सबसे लार्जेस्ट साइट थी, ठीक है। और ये था आपका बनवाली जो कि कहाँ से था, हड़प्पन साइट, जो कि कहाँ पर है, हरियाणा में। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो ध्यान रहेगा इसका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो कहाँ पर है ये साइट, ये मिलेगी आपको हरियाणा के फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट में, तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि match list one with list two and select the correct answer from the codes given below. तो देखिए इसमें लिस्ट टू लिस्ट वन दोनों है। तो हड़प्पा की बात करें, यहाँ पर आपको सीमेंट्री आर थर्टी सेवन ये कहाँ से मिली थी, हड़प्पा से, तो ये तो करेक्ट ही हो जाएगा। डॉकयार्ड कौन सा आपका, लोथल, ये भी आपका करेक्ट है। डांसिंग गर्ल स्टैचू की बात करें तो ये आपको मिला है कहाँ से, मोहनजोदारो से। वहीं बात करें फॉरवर्ड लैंड तो ये मिला है आपका कालीबंगा से। तो इसमें आपको ध्यान रखना है ए का फर्स्ट होगा, बी का आपका सेकंड है और सी का आपका होगा फोर्थ और डी का आपका होगा थर्ड। तो इसका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए हड़प्पा, ये सीमेंट्री आर थर्टी सेवन कहाँ से मिली है, हड़प्पा से। लोथल मिला है, लोथल जो है वहाँ पे आपको डॉकयार्ड ये रिलेट करोगे। फरोड लैंड आपको मिलेगा कालीबंगा और डांसिंग गर्ल स्टैचू ये मिली है कहाँ पर, मोहनजोदारो में। तो ये सभी आपस में ध्यान रखेंगे। फिर आपका अगला क्वेश्चन है फिर which one of the following ancient town is well known for its elaborate system of water harvesting and management by the building a series of dams a channeling water into connected reservoir. तो इसका सही आंसर होगा आपका Dholavira, that is option number जो ए है वो आपको उसमें ध्यान रखना है। तो देखिए धोलावीरा गुजरात में है, जो कि इन सभी intricate system of capturing and handling water से रिलेटेड है, तो आपको ध्यान रखना है इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर है धोलावीरा। फिर the great bath was found at the archaeological site of dash. तो ग्रेट बाथ की बात करें, ये कहाँ से आपको अवेलेबल हुआ है, ये आपसे पूछा गया, ध्यान रखिएगा। इसका सही आंसर है option number C, that is Mohenjodaro. तो मोहनजोदारो से मिला है आपको great bath, that is option number C, आपको उसमें ध्यान रखना है। तो देखिए the great bath is a famous building among the old ruins of the Indus Valley Civilization in the Mohenjodaro, Pakistan में है। और 55 metre long and 33 metre wide ये पूरा आपको यहाँ पे जो ग्रेट बाथ था वो आपको मिलेगा, तो ये आप उस पर ध्यान रखेंगे। फिर which of the following is not correctly match, तो इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। तो देखिए आलमगीरपुर की बात करें उत्तर प्रदेश में तो ये सही हो जाएगा। लोथल आपका गुजरात में, ये भी सही है। कालीबंगा आपका हरियाणा में नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। ये कहाँ पर मिलेगा आपको, ये मिलेगा आपको राजस्थान में। हरियाणा में हमने दो देखा, एक तो बनवाली था और एक आपका राखी गढ़ी था, ये आप ध्यान रखेंगे। और रोपर कहाँ पर है, ये आपका पंजाब में, तो इसमें आ, इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए कालीबंगा कहाँ पर है, तो ये हनुमानगढ़ रीजन जो है राजस्थान का, वहाँ पर ये सिचुएटेड है, तो इसका ऑप्शन सी आपका करेक्ट होगा। और इसका एग्जीबिशन किसने किया था, तो वो क्या था ए घोष ने, तो ये भी आपने इसमें ध्यान रखना है। फिर है for the Harappan culture site and its position which of the following is not correctly match. तो इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, अगेन सेम क्वेश्चन यहाँ पर आया। तो देखिए आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश करेक्ट है, बनवाली हरियाणा करेक्ट है, दाइमाबाद महाराष्ट्र ये भी करेक्ट है, बट राखीगढ़ी राजस्थान में नहीं कहाँ पर है, तो ये होगा आपका हरियाणा में। तो इसका ऑप्शन जो डी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये आप उसमें ध्यान रखेंगे। फिर which of the following site of the Harappan culture are located in Sindh. तो इनमें से कौन सी साइट है जो कि सिंध में लोकेटेड है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इसमें आपको ध्यान रखना है, इसका सही आंसर होगा मोहनजोदारो और चहुंदारो। तो ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट होगा कि मोहनजोदारो और चहुंदारो ये दोनों ही कहाँ पर है, तो ये है आपका सिंध में, दैट इज ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपने इसमें ध्यान रखना है। हड़प्पा की बात करें तो पंजाब में है, मोहनजोदारो चुहंदारो ये दोनों सिंध में है, और सुर सुरकोटड़ा ये कहाँ पर है, तो ये होगा आपका गुजरात में। फिर Rangpur where the contemporary Harappan civilization was found is in. तो रंगपुर की बात करें ये कहाँ पर हो जाएगा आपका, तो रंगपुर की बात करें ये है आपका सौराष्ट्र में, that is option number C आपने इसमें ध्यान रखना है। और सौराष्ट्र कहाँ पर है, तो ये आपको मिलेगा गुजरात। ठीक है, तो रंगपुर कहाँ पर है, ये western part of India state of Gujarat में लोकेटेड है और अलोंग द अरेबियन सी। ठीक है, तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है।
फिर आपका अगला क्वेश्चन है which is the most significant feature of the Indus Valley Civilization. तो Indus Valley Civilization का जो मोस्ट यूनिक फीचर है वो है वहाँ पे जो बर्नट ब्रिक यूज़ हुई थी उनका, that is option number A. तो बर्न ब्रिक ब्रिक्स जो वहाँ पर यूज़ हुई थी वो इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर है। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपको उसमें ध्यान रखना है। तो देखिए Indus Valley Civilization was well known for its use of burnt bricks in the construction of the building. देखिए वैसे तो काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ पर थी, बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थी वो कौन सी थी, वो हो जाएगी वहाँ पर बर्न ब्रिक। तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। फिर Indus Valley Civilization which was placed on the bank of river they were, तो वो कौन कौन सी रिवर थी यहाँ पर आपको ये पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। ये जो यहाँ पर रिवर्स हो जाएंगी वो होंगी आपकी, एक होगी सिंधु, फिर है आपकी लाइक चिनाब और एक है आपकी झेलम। गंगा रिवर के पास भी कोई एविडेंस नहीं थे, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो इसमें आपको चिनाब, रावी, सतलज, झेलम ये मिलेंगे, बट गंगा इसका पार्ट नहीं थी, तो वे ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर the Indus Valley people worship, तो इंडस वैली के जो पीपल थे वो किसको वर्शिप करते थे, किसकी पूजा करते थे, ध्यान रखिएगा। ये पूजा करते थे शिवा की, पशुपतिनाथ की। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए जो इसका है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए Marshall found a figure from the excavation of the Harappa that is identified as the primitive version of the Hindu god Shiva, या फिर आप कह सकते हैं पशुपति। ठीक है, तो जो सील थी वहाँ पे आपको दे, आप देखेंगे कि यहाँ पे जो ये बैठे हैं कुछ इस तरीके की पोज में बैठे थे भगवान जी, तो उनको ये डिपिक्ट किया गया कि ये भगवान शिवा की और पशुपतिनाथ की प्रिमिटिव वर्जन थे, तो ये आपको उसमें ध्यान रखना है। और पशुपतिनाथ तो काफ़ी जो एनिमल्स थे इनके आसपास थे, तो इन सबसे डिपिक्ट ये किया गया कि किसकी वो पूजा करते थे, वो पूजा करते थे लॉर्ड पशुपति की या फिर लॉर्ड शिवा की, तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। फिर who was the director of the archaeological excavation that led to the discovery of the Harappa and Mohenjodaro. तो आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशन के डायरेक्टर कौन थे जिन्होंने कि हड़प्पा और मोहनजोदारो को यहाँ पर डिस्कवर्ड किया, ध्यान रखेंगे। ये थे sir John Marshall, that is option number B. आपने इसमें ध्यान रखना है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो कि 1902 से 1928 के बीच में जो ये हुआ है, हेड कौन थे, वो थे सर जॉन मार्शल, जिन्होंने कि बेसिकली हड़प्पन मोहनजोदारो के टाइम पर जो डिस्कवरीज हुई है उस समय पे ये हेड थे। ठीक है, तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। हड़प्पा की बात करें 1921 में मिस्टर शाहनी के द्वारा इसकी डिस्कवरी हुई है और मोहनजोदारो की बात करें 1922 में मिस्टर राखाल दास के बनर्जी के द्वारा इसकी डिस्कवरी यहाँ पर की गई है। फिर the first archaeologist who excavated Harappa but not recognise its significance was, तो वो कौन थे, ध्यान रखिएगा, ये थे Alexander Cunningham, that is option number A. तो देखिए अलेक्जेंडर कनिंघम की बात करें तो वो डायरेक्टर जनरल थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, पहले डायरेक्टर जनरल थे और इन्होंने बेसिकली इस चीज़ की डिस्कवरी तो करी, मतलब स्मॉल स्मॉल डिग्स इन्होंने यहाँ पर किए थे, बट इन्होंने इसकी इंपॉर्टेंस को रियलाइज़ नहीं किया कि ये कितना इंपॉर्टेंस यहाँ पर हो सकता है। बाद में जब चीज़ें हुई हैं तो बाद में एग्जीबिशन में जॉर्ज मार्शल के टाइम पर ये चीज़ें पता चली और ये जो साइट थी वो बाद में पता चला कि बहुत बड़ी बहुत पुरानी यहाँ पे साइट ये हुआ करती थी। तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर from which one of the following place remains of the well have been found in house belonging to the developed stages of the Indus Valley Civilization. तो इसका सही आंसर है Mohenjodaro, that is option number D. देखिए the remains of wells were found in the city of Mohenjodaro, ये आप ध्यान रखेंगे। और मोहनजोदारो कहाँ पर है? सिंध प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान में, तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। और आप अब मुझे बताओगे कि एक माउंट ऑफ मतलब कहते हैं ना माउंट ऑफ डेड, तो वो किसको कहते हैं, तो ये भी आप मुझे कमेंट करके बताओगे। फिर है which one of the following site is located in the valley of the Ghaggar and its associated river. तो इसका सही आंसर है बनवाली, जो कि कहाँ पर है? ये आपका हरियाणा में है, ध्यान रखिएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा और ये आपको मिलेगा कहाँ पर? घग्गर में, मतलब घग्गर जो रिवर है उसके पास में। और इसके अलावा बनवाली, कालीबंगा, राखीगढ़ी, ये कुछ आईवीसी की साइट है जो कि घग्गर और हाकरा रिवर के पास में आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। फिर है from where the evidence of the rock cut architecture was found with reference to the Harappan civilization. तो ये हो जाएगी आपकी धोलावीरा। तो ये धोलावीरा की बात करें तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये सेकंड लार्जेस्ट साइट है हड़प्पन सिविलाइजेशन की आफ्टर दी राखी गढ़ी। और इसको किसने एग्जावेटेड किया था? तो इसको किया था आर एस बिस्ट ने। तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट ये नाम यहाँ पर हो जाएगा। और कहाँ पर है? तो ये आपको मिलेगा गुजरात में। फिर in which of the following site remnant of the three townships have been revealed. तो remnant of the three township की बात करें कहाँ से मिले हाँ मिला है, तो ये मिला है धोलावीरा से, that is option number D आपने इसमें ध्यान रखना है। तो देखिए Dholavira was constructed in the rectangular form and divided into three distinct section, तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। फिर one of the following site from where the famous bull seal of the Indus Valley Civilization was found. तो ये कहाँ पर है? तो ये है आपका हड़प्पा में, that is option number A. तो बुल सील जो मिली है आईवीसी की कौन सी साइट से मिली है? तो वो मिली है हड़प्पा से, that is option number A. तो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है famous bull seal of the IVC कहाँ से मिली है? हड़प्पा से मिली है, तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। फिर in the shape of the which tree is found in the seals from the Indus Valley Civilization. तो आईवीसी की साइड से कौन सी ट्री की शेप यहाँ पर मिली है, ध्यान रखिएगा। ये मिली है peepal tree, that is option number B, आपको उसमें ध्यान रखना है। तो पीपल ट्री की शेप मिली है वहाँ की सील्स पर, यानी कि आईवीसी की सील्स पर मिली है पीपल ट्री की जो है शेप, तो ऑप्शन बी आपने इसमें ध्यान रखना है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि in which Harappan city cotton was grown. तो कॉटन की बात करें तो ये कहाँ से ग्रोन हुआ है, कौन सी साइड से मिला है? तो ये मिला है Mehrgarh, that is option number D.
तो मेहरगढ़ की बात करें, इंपॉर्टेंट नियोलिथिक, नियोलिथिक साइट थी जहाँ से आपको मिला है क्या, कॉटन के एविडेंस यहाँ से आपको देखने के लिए मिले हैं। फिर in which site of the India Harappan civilization site Mandi situated. तो मंडी की बात करें कहाँ पर है, तो ये आपको मुजफ्फरनगर डिस्ट्रिक्ट जो है उत्तर प्रदेश का, वहीं पर सिचुएटेड है। तो ऑप्शन डी आपने इसमें ध्यान रखना है। फिर आपका अगला क्वेश्चन होगा, eastern boundary of the Harappan culture is indicated by which of the following. तो ईस्टर्न बाउंड्री की बात करें तो ये होगी आपकी आलमगीरपुर, जो कि कहाँ पर है, ये होगी आपकी UP, that is option number C. जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, सबसे ईस्टर्न वाली है आपकी आलमगीरपुर, वेस्ट में आपकी सुतकांगेडोर, साउथ में आपकी दाइमाबाद और ऊपर है आपकी यानी कि नॉर्थ में है कौन सी, मांदा। तो ये सभी आपको ध्यान रखने कि एग्जाम में ये पूछ लेते हैं। तो ईस्टर्न बाउंड्री कौन सी है, आलमगीरपुर, जो कि मेरठ यूपी में है। वेस्टर्न बाउंड्री है आपकी सुतकांगेडोर, बलूचिस्तान पाकिस्तान में है। नॉर्दर्न बाउंड्री आपकी मांदा, जो कि जम्मू कश्मीर में है, और साउदर्न बाउंड्री है आपकी दाइमाबाद, जो कि कहाँ पर है, महाराष्ट्र में है। तो ये सभी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है who is called the father of the Indian archaeology. तो इंडियन आर्कियोलॉजी के फादर हम किसको कहते हैं, ये कहते हैं अलेक्जेंडर कनिंघम को, that is option number A. ये फर्स्ट डीजी थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, इसीलिए इनको हम फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी के नाम से भी जानते हैं। हालांकि आपको ध्यान रखना है कि डिस्कवरी इन्होंने की थी, बट इन्होंने जो हड़प्पन और ये सब का रिकग्निशन इतना नहीं किया था, वो हम ऑलरेडी क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। ध्यान रखिएगा, इसका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट अगर हम फैक्ट को जानें तो देखिए, ब्रिटिश हिस्टोरियन थे ए जे टॉयनबी, इन्होंने इंडस सिविलाइजेशन को इंडिक सिविलाइजेशन कहा था। मोस्ट एक्सपेक्टेड पीरियड जो है आईवीसी का वो है 2500 बीसी से 1715 BC according to carbon 14 dating के अकॉर्डिंग। जॉन मार्शल की बात करें तो फर्स्ट स्कॉलर थे जिन्होंने कि इंडस सिविलाइजेशन वर्ड जो है वो यूज़ किया था। कैपिटल सिटी है आईवीसी की हड़प्पा और मोहनजोदारो। मेन क्रॉप है वीट और बार्ले, ये ध्यान रखना है। इसके अलावा आयरन के बारे में वो लोग नहीं जानते थे, कॉइन्स के भी कोई एविडेंस नहीं थे, तो वो बार्टर सिस्टम का यूज़ करते थे। बार्टर सिस्टम का मतलब एक चीज़ के बदले दूसरी चीज़ को लेना, लाइक उनके पास अगर गेहूं है तो वो बोलेंगे आप गेहूं ले लीजिए और हमको चावल दे दो, कुछ इस तरीके से सिस्टम वहाँ पे चलता था। लोथल एक एंशिएंट पोर्ट था आईवीसी का, ध्यान रखेंगे। मोस्ट कॉमनली फाउंड फिगराइन कौन सी थी, तो वो थी यहाँ पे मदर गॉडेस, आपको ध्यान रखना है। चीफ टाइटी थे पशुपति महादेव। इसके अलावा देखिए बात करें किस चीज़ की, steatite was mainly use in the manufacturing of the seals. Humpless bull यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। Origin the swastika symbol, swastika symbol का जो ओरिजिन है वो भी आईवीसी से है। और कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन की बात करें तो वो है मेसोपोटामिया, इजिप्ट और चाइना। तो ये सभी आपस में ध्यान रखेंगे। फिर कुछ और इंपॉर्टेंट अगर हम साइट्स की बात करें, लाइक हड़प्पा से आपको मिला सिक्स रो ऑफ Two rows of the six granaries, bronze sculpture मिला है, रेंट सैंडस्टोन मेल टोर्सो मिला है। इसके अलावा pottery with the Indus script on it, terracotta figurine, cemetery R thirty seven H, ये सभी वहाँ पर मिला है। और मोहनजोदारो की बात करें जो इंपॉर्टेंट है वो great granary, great bath, assembly hall, Pashupati Mahadev, bronze image of the women dancer, ठीक है। इसके अलावा प्रीस्ट किंग जो अब ये बियर्डेड मैन यहाँ पर मिले हैं, तो काफ़ी सारी चीज़ें भी मोहनजोदारो से यहाँ पर मिली है। तो ये सभी आपको ध्यान रखना है आईवीसी से रिलेटेड। इसके अलावा लास्ट क्लास में मैंने डिस्कस किया था और आपसे पूछा था, आ, ये क्वेश्चन यहाँ पर चेंज हुआ है, आप ध्यान रखेंगे। लास्ट क्लास में मैंने आपसे पूछा था कि हेडक्वार्टर ऑफ द ICAR, तो आपका सही आंसर क्या था? ये था आपका न्यू दिल्ली। और आज का आपका होमवर्क क्वेश्चन ये है, आपको मुझे बताना है कि हड़प्पन सिटी जो है लोथल, वो कहाँ पर, कौन सी रिवर पर सिचुएटेड है, कौन से स्टेट में, ये सभी आप मुझे कमेंट करके बताओगे। तो ये था आपका आज का टॉपिक। पीडीएफ में ऑलरेडी आपसे डिस्कस कर चुके हैं, आप इसको परचेज कर सकते हैं। इसके लिए आपको व्हाट्सअप करना है double eight one five three zero six two zero eight पर, जहाँ जहाँ पर आपको टॉपिक वाइज सभी पीडीएफ ये अवेलेबल होगी। इसके अलावा देखिए अगर हम बात करें किस चीज़ की, इसका सैम्पल, तो आप इस तरह से देख सकते हैं, पूरा सैम्पल यहाँ पर अवेलेबल ये आपके लिए हो जाएगा। एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो जनवरी से सितंबर तक के नाइन मंथ के पूरे एमसीक्यूज़ आपको अवेलेबल होंगे एमसीक्यू फॉर्मेट में, तो ये भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं आ, किसी भी एग्जाम के लाइक यूपीएससी, स्टेट पीएससी की, तो उसके लिए जो जीएस आती है उसके लिए सर ने ऑलरेडी क्लासेस यहाँ पे बनाई हुई है अपने आ, जो इनका ऐप है उस पर, देवाशीष क्लासेस पर आपको सभी क्लासेस देखने के लिए मिल जाएंगी, तो आप इनको भी देख सकते हैं। इसके लिए आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से, तो आपको वहाँ पर सारी, सारी क्लासेस अवेलेबल होंगी। साथ में जो भी हैंड रिटन नोट्स हैं वो भी आपको यहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगे। अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्री प्लस मेंस के लिए पूरा मेंटरशिप प्रोग्राम भी आपके लिए अवेलेबल होगा, तो आप उसको भी देख सकते हैं। इसके लिए आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं nine zero nine eight six seven six nine three six number पर। तो ये था आपका आज का टॉपिक जो हमने डिस्कस किया आईवीसी के बारे में। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। अपना फीडबैक हमें ज़रूर दें, साथ में जो भी आप टॉपिक चाहते हैं कि आप हम फर्दर उस पर डिस्कशन करें तो आप वो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए thank you so much, have a good day, wish you all the very best for your exams.